नमस्कार, मैं विजय कुमार साहू एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं examkeyclub में और उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों। और यहां पर आप देख सकते हैं ये लोक शिक्षण संचालनालय छत्तीसगढ़ की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है आज ही, आज शाम को। और ये किनको किनको दिया गया है, ये समस्त संभागीय आयुक्त संचालक छत्तीसगढ़ को, यानी कि जो कि शिक्षक की भर्ती देखते हैं, ठीक है, इनको, ठीक है। और जिला जितने भी समस्त जिला शिक्षा अधिकारी हैं उनको, यानी कि जो कि सहायक शिक्षक के जो अभी भर्ती करा रहे हैं, ठीक है, उनको, यानी कि ये शिक्षक भर्ती से रिलेटेड है पूरी तरीके से। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं विषय में शिक्षक संवर्ग के चौदह हज़ार पाँच सौ अस्सी सीधी भर्ती के संबंध में, ठीक है। अब यहाँ पे दो संदर्भ पत्र दिए गए हैं, ये दोनों पत्र किससे रिलेटेड है ये भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर पहले यहाँ पर देखते हैं क्या लिखा गया है। विषय अंतर्गत संदर्भित पत्र का अवलोकन करें, यानी कि इन पत्रों का अवलोकन करने के लिए कहा जा रहा है, इस वाले पत्र और इस वाले पत्र का। पूर्व में आपके द्वारा व्यापम द्वारा जारी की गई प्रवीणीय सूची के आधार पर आरक्षण नियमों के अनुसार उम्मीदवारों के अभिलेखों का ऑनलाइन सत्यापन कर पात्र अपात्र पाए गए उम्मीदवारों को पृथक पृथक लिखित सूचना प्रदान की गई है, यानी कि वेरिफिकेशन वगैरह हो गया है और पात्र अपात्र कौन कौन है उसको भी उनको बता दिया गया है, ऐसा कहा जा रहा है। यहाँ पर शालाएँ बंद होने के कारण नियुक्ति आदेश जारी नहीं किए गए थे, चूँकि स्कूल बंद था कोरोना के कारण, इसलिए नियुक्ति आदेश जारी नहीं किया गया था। संदर्भित पत्र क्रमांक एक के द्वारा नियुक्ति आदेश जारी करने हेतु शासन द्वारा सहमति पत्र प्रदान की गई है। तो ये जो पत्र क्रमांक एक है ये वित्त विभाग से संबंधित पत्र है, ठीक है। उसके बाद नियुक्ति आदेश जारी करते समय निम्नलिखित बिंदुओं का पालन सुनिश्चित करना है। तो यहाँ पर क्या क्या कुछ सात आठ बिंदु है उसका नियुक्ति करने के समय पालन करना है, ठीक है। कौन कौन से हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे। <clears throat> पहला बिंदु क्या कहता है यहाँ पर देखिए, नियुक्ति आदेश व्यक्तिवार जारी करना है, यानी कि एक एक व्यक्ति को नियुक्ति देना है, ठीक है। सबको इकट्ठा नियुक्ति दे दिया जाए ऐसा नहीं कहना है, एक एक करके सबके पास लेटर भेजा जाएगा और सबका नियुक्ति किया जाएगा एक एक करके, ठीक है। उसके बाद दूसरा में कहा जा रहा है नियुक्ति आदेश में राज्य शासन द्वारा परिवीक्षा अवधि के दौरान देय वेतन एवं परिवीक्षा अवधि का वित्त विभाग के वित्त निर्देश क्रमांक इक्कीस दो हज़ार बीस के अनुसार होने वाले स्पष्ट उल्लेख करेगा, है ना। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, यानी कि जो स्टाइपेंड से संबंधित जो पत्र है, ठीक है, उसका ही यहाँ पे हवाला दिया जा रहा है, ठीक है। यानी कि स्टाइपेंड लागू होगा और परीक्षा अवधि के दौरान जो वेतन दिया जाना चाहिए उस हिसाब से वेतन मिलेगा हमें, ठीक है। उसके बाद है तीसरा, इसमें कहा जा रहा है सर्वप्रथम शिक्षक विहीन एवं एकल शिक्षकीय शालाओं में उम्मीदवारों की पदस्थापना करें। यानी कि सबसे पहले यहाँ पर देखिए, सबसे पहले किनका कहाँ किस किस स्कूल में होगा, जहाँ पर बिल्कुल भी शिक्षक नहीं है ऐसे स्कूल पे सबसे पहले शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। उसके बाद फिर जिसमें सिर्फ एक शिक्षक हैं जिस स्कूल में, उस स्कूल में पहले शिक्षकों की भर्ती की जाएगी, ठीक है।
दिव्यांग महिलाओं को पद रिक्तता के आधार पर यथासंभव सुविधाजनक स्थान के शाला में पदस्थ करें, यानी कि जो भी महिलाएं हैं जो दिव्यांग हैं उनको उनके सुविधाजनक यानी कि उनके जो पास के जो विद्यालय हैं या फिर वो जहाँ चाहते हैं वहाँ के विद्यालय में उनको पदस्थापित किया जाएगा, ठीक है, यानी कि उनको वहाँ पे नौकरी दिया जाएगा, ठीक है। ये चौथा पॉइंट कहता है। पांचवा पॉइंट क्या कहता है, पदस्थापना में ग्रामीण क्षेत्र की शालाओं को प्राथमिकता दी जाएगी, यानी कि सबसे पहले प्राथमिक पदस्थापना जो होगी वो ग्रामीण क्षेत्र के जितने भी स्कूल है वहाँ पे सबसे पहले नियुक्ति दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि जितना भी अभी तक आप लोगों का वेरिफिकेशन हो चुका है उनको सबसे पहले ग्रामीण स्थानों पर आपको भेजा जाएगा, ठीक है। उसके बाद है छठवां, छठवां में क्या कहा जा रहा है, माननीय उच्च न्यायालय द्वारा जिन न्याय न्यायालयीन प्रकरणों में पद रोकने हेतु अथवा प्रक्रिया में स्थगन निर्देश दिए गए हैं उनका कड़ाई से पालन सुनिश्चित करें। यानी कि आ, कोर्ट ने अभी तक जितना भी आदेश दिया हुआ है और जिन जिन चीज़ों पे कोर्ट ने स्टे लगाया हुआ है उन पदों पर अभी भर्ती नहीं होगा। बाकी जो पद हैं उन सब पे जो जो जिसमें मतलब क्लियर हो चुका है, हाई कोर्ट का आदेश आ चुका है, उन सब पे भर्ती होगा, ठीक है। चलिए सातवां पॉइंट यहाँ पर देखिए, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन करने वाली थोड़ी सी पॉइंट है, लेकिन ज़्यादा कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। आप अगर देखेंगे तो बहुत ही सरल भाषा है यहाँ पर। पदस्थापना संबंधी समस्त कार्य 25 अगस्त तक पूरा करना है, ठीक है। ये देखिए मतलब कि पदस्थापना संबंध संबंधी जितने भी आवश्यक कार्य हैं वो पूरा किए जाएंगे 25 तारीख तक। उसके बाद फिर आयुक्त कार्यालय से अनुमोदन प्राप्त करेंगे। तो पदस्थापना करने के लिए जो आवश्यक कार्य हैं वो 25 अगस्त तक पूरा करेंगे। यानी कि यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि 25 अगस्त के बाद आपका जो नियुक्ति प्रक्रिया है वो शुरू होगा, ठीक है। पदस्थापना संबंधी समस्त आवश्यक कार्य, यानी कि पदस्थापना नहीं करना है, पदस्थापना से संबंधित जो समस्त कार्य है उन समस्त कार्यों को 25 अगस्त तक पूरा करना है। यानी कि जो भी इनको लेटर वेटर छापना है, जो भी करना है 25 अगस्त। और फिर 25 अगस्त के बाद आपके पास आपका नियुक्ति का जो पत्र है यानी कि अपॉइंटमेंट लेटर है वो शायद आना चालू हो जाए, जब यहाँ से अनुमोदन प्राप्त कर लेंगे ये लोग, है ना। देखिए आयुक्त कार्यालय से जब ये अनुमोदन प्राप्त कर लेंगे तो फिर आपके पास सीधा डायरेक्ट वो जो आपका नियुक्ति पत्र है वो आपके पास भेज दिया जाएगा। अब आपको समझ में आ गया होगा। कई लोग सोच रहे हैं कि ये 25 अगस्त तक भर्ती कंप्लीट हो जाएगी, तो ऐसा नहीं होने वाला। ये जो समस्त कार्य है यहाँ पर आप देख सकते हैं, साफ साफ यहाँ पर बोला गया है पदस्थापना संबंधित समस्त आवश्यक कार्य, है ना, पदस्थापना संबंधित जितने भी कार्य हैं वो चीज़ कंप्लीट करना है उनको, ठीक है। जो भी डॉक्यूमेंट बनाना वगैरह है, ठीक है, वो सब चीज़ करेंगे 25 अगस्त तक। फिर 25 अगस्त के बाद मतलब कि आपके पास ये जो भी लेटर है, आपका नियुक्ति का लेटर, वो आपके पास पहुंचेगा, ठीक है। अब आपको क्लियर हो ही गया होगा यहाँ तक। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसको शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सूचना है सबके लिए। कई लोग इस पर भ्रमित हो रहे हैं, कुछ लोगों को समझ नहीं आ रहा होगा, है ना, तो उनके पास भी इसको भेज दीजिएगा। तो तब तक के लिए मुझे दीजिए विदा, नमस्कार।